क्या हो जब बिना इजाज़त लिए तीन पुरुशों के फोटो नजबंदी के पोस्टर पर छाप दिये जाए हंगामा मत जाएगा क्योंकि आज भी भारत में और खास तोर पर ग्रामेनी इलाकों में नजबंदी को सीधे-सीधे मरदानगी से जोड़ा जाता है एसा ही होता है जगावर चोदरी, विने शर्मा और अरजुन सिंग के साथ हमने नजबंदी करा लिए कि पोस्टर पर तीनों के फोटो छपते हैं तो उनकी जिंदगी में भुचाल आ जाता है जगावर की बहन की सगाई तूट जाती है विने की पतनी नाराज हो जाती है और इस सभावना को पूरी तरह दोहन नहीं किया गया फिल्म का लेखन और निर्देशक का प्रस्तूति करण सब टीवी पर प्रसारित होने वाले हास से धारावाईकों की तरह है अजीब से हरकतें उस पर फणी सा बेग्राउंड म्यूजिक पर ठाके लगाना सब के बस की बात नहीं है हाला कि ये धारावाईक बेहद लोगती हैं क्योंकि लो आईक्यू यूमर को भी पसंद किया जाता है और कई लोग रिलेक्स होने के नाम पर इस तरह की कॉमेडी देखना पसंद भी करते हैं तो जगावर विनय और अरजुन की जब जग हसाई होती है तो वे उस आ विभाग के मंतरी तथा कर्मचारी उन्हें गलत सावित करने की पूरी कोशिश करते हैं फिल्म जैसे जैसे अंतकी और बढ़ती है रूटीन हो जाती है आंदोलन करना सोशल मेडिया का सहरा लेकर आम आदमी को अपनी लड़ाई में शामिल करना वीडियो और फोटो शेयर क सरकार को नीन से जगाने वाला रास्ता कई फिल्मों में दोहराया जा चुका है और पोस्टर बाइस के लिखकों ने बजाए कुछ नया सोचने के यही चिर परिचित अंदाज अपनी बात को खत्म करने के लिए चुना है फिल्म का निर्देशन श्रेस तलपा देनी किया है उनकी सोच इस पस्ट नजर आती है कि वे सरल और सीधी फिल्म बनाना चाहते थे और वैसा ही उन्होंने प्रस्तूती करन रखाया जितनी निर्देशन की समझ थी वैसा ही काम किया कुछ अतिरिक्त करने का जोखिम नहीं उठाया फिल्म की शुरुआत में तीनों लीट करेक्टर्स का एक एक कर परिचे कराया उनकी कुछ खासियत दिखाई सनी और बाबी की इमेज का ध्यान रखते हुए उनके सीन रचे गए जैसे बाबी देवल के मोबाईल की रिम टोन उनकी ही हिट फिल्म सोलजर के गीत सोल वाले सीन जरूर हसाते हैं अच्छा होता कि एक बड़िया सा फाइट सीन भी रखा जाता ताकि सनी के फैंस की खुशी और बढ़ जाती नस्बंदी का महत्व और बेटा बेटी एक समान वाले संदेशों के साथ फिल्म को खत्म किया गया है फिल्म में कुछ ऐसे सीन हैं जो हसाते हैं खासतों पर पहले हाफ्ट में लेकिन कुछ ऐसे दर्श भी हैं जो खीज पेदा करते हैं जैसे जब सनी दोल की बहन की सगई तूट जाती है तो वह दूले के पीता के पेरों में पगड़ी रखते हैं पचास और साथ के दशक की फिल्मों वाले सीन 2017 की फिल्म में देखना केसे बरदाश्ट किया जा सकता है सनी दोल का अभीने अच्छा है लेकिन निर्देशक अभी भी उनकी पुरानी छवी को दोहरा रहे हैं जिससे सनी को बचना चाहिए इस फिल्म में भी बलवंतराय के कुत्ते तारिक पे तारिक और धाई किलो का हाथ सुनने को मिल हैं हिरोईनों में समिक्षा भटनागर का काम बहतर है फिल्म को कम बजट में बनाया गया है और यह बात सिनेमाटोग्राफी सेट मेकप के जरिये नजर आती है कुल मिलाकर पोस्टर बॉइज एक औसत फिल्म है इस फिल्म को मैं पांच में से दो स्टार देता हूँ